मौसम बदल चुका है मैं कहना शाहूंगा अब मौसम बदल चुका है और हमारे चैनल्स भी आपने देखा होगा मुझः फरावाद और गिलगित का तापमाम तंपरेशर जिसे हम कहते हैं दरजाए हरारत भराब दरजाए हरारत बता रहे हैं अब तंपरेशर बतला रहे हैं मुझः फराबाद की और गिलगित की इस तरीके से माहौल इत्में बबला हुआ है और मैं जानता हूं कि यह तंपरेशर बतलाने के कारण यह दरजाए हरारत बताने के कारण अब इसलामाबाद में भी कुछ हरारत महसूत होने लगी है और इसलिए है वे कुछ जादा सरारत करने पर भी आमादा है लेकिन आप देख रहे होंगे आप देख रहे होंगे कि हमारे सेना के जवान, हमारे अर्द सैनिक बल्ल हमारी जम्बू काथमीर के पुलिस और इंटेलिजन्स के म्यूच्वल कौरडनेशन से उनकी सरारत का मुहतोर जवाब जम्बू काथमीर की धर्ती पर दिया जा रहा है मेरे बेहनों भाई मैं जम्बू काथमीर के उन सारे सहीद हुए अपने सेना C.A.P.F और जम्बू काथमीर पुलिस के जवानों की इसमृति को नमन करता हूँ और यहीं पर कासवीर में सरपंच अजय पंडिता कि जिस तरीके से कैराना हमला करके हत्या की गई है निर्मम हत्या की गई है मैं बाईयों मैं उन अजय पंडिता की स्मृति को ही मैं नमन करता हूँ जम्बू के कार करता हूँ को और जम्मू की जंता को संबोधित करने के लिए दी मैं खड़ा हुआ हूँ तो मैं पंडित ब्रेवनाद जी डोगरा को भी नमन करना चाहता हूँ और साथ ही नमन करना चाहता हूँ कास्मीर घाटी के बारामुला छेद्र के रहने वाले मुहम्मद मकबूल सेरवानी को जिन्होंने 497 में कस्वीर में भारत का तिरंगा जंदा साहराने का काम किया था उनको भी मैं नमन करता हूँ